सुनाओ IRFC लिमिटेड, अब देखिए एक सौ पचहत्तर रुपये पचहत्तर पैसे प्राइस है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इलेक्शन के चलते एक खबर जो है वो बिल्कुल मिस हो गई है। IRFC के अंदर बहुत ही बड़ा गेम हो चुका है, हजार करोड़ रुपए की खरीदारी, हजार करोड़ से ऊपर की खरीदारी यहाँ पर जो है अचानक से देखने को मिली है। ऐसे में बजट का टाइम है, क्या ये बजट की तैयारी हो रही है? बिकॉज ये बजट जो है वो बहुत ही बड़ा बजट कहा जा रहा है और इस बजट से जुड़ी कोई भी खबरें आ रही हैं तो स्टॉक के अंदर सिर्फ और सिर्फ तेजी भरने का काम कर रही है। डिफेंस में अभी जो है वो ज़्यादा तेजी फूकी जा रही है। बाकी अभी जब रेलवे पे ये चीज़ शिफ्ट होगी तो रेलवे स्टॉक कहीं ना कहीं दौड़ना स्टार्ट करेंगे। उससे पहले ये बड़ा पैसा जो है वो इन्फ्यूज़ किया गया है निवेशकों की तरफ से। और अभी अगर आप देखें तो रेलवे स्टॉक्स में कुछ चमक दिखाई नहीं दे रही है। हालांकि एक गिरावट जो आई, एक बुरी गिरावट जो आई इलेक्शन के टाइम आपने देखा होगा, उससे यहाँ पर जो है उभर आए, लेकिन जो डिप आई वही तो सब कुछ था। जो एक फिक्स था कि इलेक्शन के टाइम स्टॉक जो है वो टूटना स्टार्ट होंगे, क्योंकि जो तेजी होनी थी वो हो गई, तो जितना डिप आना था वो आ चुका है। अब जो होगा वो बजट की तैयारी है, कहीं ना कहीं थर्ड पेज फेज की जो ते, जो तेजी है वो कहीं ना कहीं होना बाकी है। और रेलवे स्टॉक्स अभी आपको चमकते हुए दिख नहीं रहे हैं, इरकॉन भी अभी वहीं पर है, RVNL भी अभी वहीं पर है, राइट्स अगर आप देखें तो वो भी यहाँ पर जो है वहीं पर आपको देखने को मिलता है, और IRFC भी जो है वो वहीं पर स्टेबल है। लेकिन अभी यहाँ पर जो है अगर खबर आएगी तो इन स्टॉक्स में जान फूक जाएगी। लेकिन ऐसे ही कोई खबर अगर आने नहीं रेलवे के अंदर कितना बजट यहाँ पर जो है रेलवे सेक्टर में फूका जाएगा तो ये स्टॉक जो है वो दौड़ना स्टार्ट करते हैं। 200 तो पता भी नहीं चलेगा IRFC के अंदर, 200 रुपये का हाई है और जब ये हाई टूटेगा तो आप ये समझ लीजिएगा कि एक नई तेजी की शुरुआत होगी और वो 3rd phase की तेजी होगी। याद रखिएगा कि इसके बाद कोई क्यूज है नहीं अपने पास, यानी कि बजट अगर एक बार निकल गया तो उसके बाद कुछ भी यहाँ पर बचेगा नहीं। तो ध्यान रखिएगा कि जो तेजी हो रही है उसमें वैल्यूएशन भी आपको काउंट करके चलनी है। तेजी को प्ले करिए बट वैल्यूएशन भी काउंट करते चलिए, इससे बेहतर कुछ नहीं है। मैं दो बार आपको बोल चुका हूँ, दो बार वही होता हुआ दिखा है, तीसरी बार में भी यही कहीं ना कहीं होता हुआ दिखेगा भी। And all eyes on union budget presentation. अब ये सबसे बड़ी बात है, डिफेंस में चमक रहे हैं स्टॉक, रेलवे की बारी जरूर आएगी। और जैसा कि यहाँ पर फरवरी में कहा गया था कि एक बड़ा ऑर्डर जो है वो उन स्टॉक्स पर फोकस करना पड़ेगा जो यहाँ पर रेलवे कोचेस बनाते हैं। कोचेस के लिए अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ऑर्डर दिए जाएंगे गवर्नमेंट की तरफ से, ये तो क्लियर है। नई ट्रेनें भी कहीं ना कहीं स्टार्ट करी जाएंगी, तो सबके लिए बिग बिग सिचुएशन जो है वो बनी हुई है। रेलवे खबरें बस आना बाकी है रेलवे के लिए, बस इतना ही इंतज़ार है। और अब देखिए मैं आपको बताता हूँ किन किन कंपनियों पर ध्यान देना है। देखिए IRFC सब कुछ नहीं, IRFC फंडर है सभी का।
आरवीएनएल हुआ, इरकॉन हुआ, ये कोई प्रोजेक्ट लाएंगे उसमें पाँच सौ हज़ार करोड़ की कमी पड़ रही होगी, तुरंत यहाँ पर irfc को कांटेक्ट किया जाए, क्योंकि एक लौते हैं यहाँ पर मोनोपोली है irfc की, और irfc फंड प्रोवाइड करवाएगी इनको। तो समझ गए ना, इससे कमाई है और इनका कोई दूसरा कॉम्पिटिटर है नहीं, इसलिए मार्जिन आपको 99 100% पर ही देखने को मिलते हैं ऑपरेटिंग मार्जिन, ठीक है। यहाँ पर आपको जो फोकस करना है वो रेलवे कोचेस बनाने वाली कंपनियों पर फोकस करना है। दूसरी बात, वो जो टेक्नोलॉजी कवच, कवच टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो कंपनियां हैं जो भी हों, उन पर आपको ध्यान जरूर देना है, क्योंकि जो अभी आपने हाल ही में सुना कि एक्सीडेंट जो हो रहे हैं उस पर रेलवे काफ़ी कंसर्न है, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा पैसा कहीं ना कहीं फूका जा सकता है उस टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करने में, ताकि ये हादसे होना बंद हो जाएं। तो ऐसे में दूसरी कंपनियों पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा, कोचेस से भी ज़्यादा ध्यान देना होगा, जो रेलवे की यहाँ पर जो ट्रैक्स की टेक्नोलॉजी है उसको अपग्रेड कर रहे हो, जो रूट्स की टेक्नोलॉजी है उसको अपग्रेड कर रहे हो, बस इन पर फोकस करिए। और देखिए कोई सरप्राइज है नहीं irfc के अंदर अभी भी। आप देखें 35.83 पर पी रेशियो बना हुआ है। आप देखेंगे तो बुक वैल्यू से आप देखेंगे 4.67 टाइम ऊपर स्टॉक का जो प्राइस है वो वर्क कर रहा है। कंफर्ट कहीं भी नहीं है। अगर आप देखें इवन जो Q4 आया उसमें आपको क्या देखने को मिल गया, कुछ भी नहीं। अगर आप देखेंगे तो सेल्स जो है वो घटी है दिसंबर 2023 के कंपैरिजन मार्च 2023 में, और इसी वक्त तो तेजी बढ़ी है, तब की बात है भाई। तो यहाँ पर जो है आपका बिजनेस जो है वो स्ट्रॉन्ग नहीं हुआ है, जबकि यहाँ पर डाउन हुआ है, इस बात को समझना पड़ेगा। बट यहीं पर यही बात है कि irfc के अंदर जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है हमारे, ठीक है, वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर जो है स्टेक जो है वो ओन करते हैं, और जो बची कुची स्टेक है उसमें retail, F I S, D I S सबको ही आ जाता है। तो बचे हुए शेयर्स इतने हैं नहीं, और इसी वजह से यहाँ पर जो है स्टॉक जंप पर जंप दे जाता है कभी कभार। अगर ये नंबर ऑफ शेयर्स ज़्यादा यहाँ पर जो है देखने को मिले तो इतना यहाँ पर बूम नहीं देखने को मिलेगा। इवन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अगर अपनी स्टेक कम कर देना तो काफ़ी यहाँ पर जो है दिक्कत हो जाएगी, लेकिन ऐसा होगा नहीं, ध्यान रखिएगा। तो अभी यहाँ पर सबसे बड़ी बात ये 1000 करोड़ प्लस का यहाँ पर जो मनी वो फूका गया है irfc के अंदर। ये मई 2024 का डेटा है म्यूचुअल फंड का, इस पर किसी ने ध्यान ही नहीं दिया। अगर आप देखोगे हजार करोड़, सॉरी दो सौ चौरानवे करोड़ तो आपका quant E L S S tax saver fund ने ही यहाँ पर जो है इन्फ्यूज़ किया है। H D F C balanced advantage fund ने यहाँ पर जो है दो सौ सत्तावन करोड़ रुपए यहाँ पर इन्फ्यूज़ किया। सॉरी ये, ये ऑलमोस्ट था पहले से, H D F C balance वाला था, हालांकि ये धीरे धीरे कम करते चले गए, ये नहीं आए। क्वांटी यहाँ पर जो है जो आया है उसने बहुत बड़ा पैसा इन्फ्यूज़ किया है। 294 E L S S tax saver fund ने किया है। क्वांटा, क्वांटामेंटल फंड जो है वो 144 करे है। उसके बाद भी 4-5 स्कीमें हैं जो आती हैं, तो मोटा मोटा जोड़ जाड़ कर अगर आप देखेंगे तो ये 700 से 800 करोड़ के आसपास की रकम निकलेगी जो कि क्वांट म्यूचुअल फंड की तरफ से इन्फ्यूज़ किया गया है irfc के अंदर। अब ये बजट से पहले क्या हो रहा है, क्या यहाँ पर होना है, ये तो नहीं पता, बट इतना बड़ा पैसा, इतनी हाई वैल्यूएशन स्टॉक में आना कोई मामूली बात नहीं है। ये सारी चीज़ों को जो है ना वो बिल्कुल कंफ्यूज करके रख देता है। एक तो स्टॉक हाई वैल्यूएशन पे चल रहा है, बहुत बड़ी संभावना यहाँ पर गिरने की भी होती है, लेकिन वो गिरेगा नहीं। ऊपर से यहाँ पर जो है म्यूचुअल फंड इतना बड़ा पैसा इन्फ्यूज़ कर दिए, तो क्या ये 3rd phase की तैयारी है तेजी की? ये एक थोड़ी समझने वाली है। क्या बजट में ऐसा कुछ आने वाला है जिससे पहले म्यूचुअल फंड जो है वो अपना पैसा इन्फ्यूज़ करने पर लगे हुए हैं? ठीक है, 5 जुलाई को यहाँ पर जो है आपका यहाँ पर जो एक म्यूचुअल फंड का डेटा है वो दोबारा आएगा, तो उसमें देखते हैं क्या होता है। बट बहुत बड़ी और एक अच्छी खबर है कि म्यूचुअल फंड वाले इतने हाई वैल्यूएशन स्टॉक में अभी से पुट कर रहे हैं, अभी इतने हाई वैल्यू पर खरीदने के लिए तैयार है। तो कुछ तो बात है, कुछ तो बात है जो हम शायद पकड़ नहीं पा रहे हैं, तो वो एक समझ में आती। खैर जो भी बात हो, चाहे म्यूचुअल फंड का हो या रेलवे बजट का हो, कुछ भी हो ए टू जेड, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दिसंबर से एक ट्रेंड लाइन जारी है इस स्टॉक के अंदर। जब तक ये ट्रेंड लाइन चार्ट पर बनी है तब तक आपको जो है इससे हटना नहीं, IRFC से भागना नहीं है, छोड़ना नहीं है IRFC को। इस बात को समझिए, टेक्निकल बेसिस पर भी समझना जरूरी है, राइट। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ से शुरुआत होती है आपकी दिसंबर से, और यहाँ पर मार्च में एक बड़ी गिरावट आती है और यहाँ पर सपोर्ट लेता है, वहीं से एक ट्रेंड लाइन रहती है और ट्रेंड लाइन के ऊपर ही ये स्टॉक रहता है। ट्रेंड लाइन को कट कर कर नीचे नहीं आया। इवन अभी जो इलेक्शन के टाइम जो बड़ी गिरावट आई तो ये ट्रेंड लाइन से बिल्कुल आसपास से ही ये घूमा है। ऐसा नहीं है कि ट्रेंड लाइन को ब्रीच कर कर ये स्टॉक नीचे चला गया हो, तो ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर ट्रेंड लाइन को जो है ना वो सपोर्ट दे रहा है ये स्टॉक, और जब तक ये ट्रेंड लाइन टिकी हुई है तब तक आपको IRFC से बिल्कुल अलग होने की ज़रूरत नहीं है। बाई ऑन डिप यहाँ पर अगर आप कर सकते हैं जब तक ये लाइन टिकी है, बाई ऑन डिप, सिंपल सी बात है, लॉजिक सिंपल यही है। जिसने भी उस वक्त बात सुनी होगी बजट के, सॉरी इलेक्शन के टाइम कि गिरावट आ सकती है 4 तारीख को, 3 तारीख को अपने यहाँ पर जो है पोजीशन थोड़ी सी हल्की करके जाइएगा, उन्हें 4 तारीख को निचले लेवल पर बाय करने का मौका मिला है। तो इस बात में बिल्कुल कोई यहाँ पर शक की बात ही नहीं है। निचले लेवल मिलना बहुत ज़रूरी है ताकि वो एक काउंट हो जो प्रॉफिट वो ज़्यादा हमें देखने को मिले मार्जिनली। तो आपने को क्या, अपने को प्रॉफिट निकालना है लास्ट। यहाँ पर मूविंग एवरेज के हिसाब से भी ज़रा देख लेते हैं। तो मूविंग एवरेज यही कह रहे हैं कि भैया 164, 163 ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल हैं इस स्टॉक के अंदर। सबसे पहली बात तो ये मूविंग एवरेज भी यही कह रहे हैं और ये जगह भी यही कह रही है। तो 164, 163 ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे IRFC के अंदर। एक सौ पचहत्तर रुपये साठ पैसे चल रहा है, ऑल टाइम हाई से पच्चीस रुपये की दूरी रह गई है, ऑल टाइम हाई से पच्चीस रुपये की दूरी रह गई है। और ये जो पॉइंट है ये अपने को क्रॉस करना, और ये पॉइंट वही है 193, और ये 200, इस बार 200 गया, वहीं से यहाँ पर जो है तुरंत गिरावट आ गई। सो दैट ये अपना जो है वो रेजिस्टेंस पॉइंट है 193 200, इसके आसपास भी थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है और इसके ऊपर भी थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। लेकिन अगर टिक गया 200 के ऊपर तो कहीं ना कहीं तैयारी आप कर लीजिए। यहाँ पर आपको 40 50 60 रुपए और ऐड होते हुए देख सकते हैं IRFC के अंदर पॉसिबल है। लेकिन वो बात की बात है, हम अभी की बात करते हैं तो अभी मूविंग एवरेज और ट्रेंड लाइन को ध्यान रखें। मूविंग एवरेज के लेवल याद रखिए, इंपॉर्टेंट लेवल याद रखिए, और ये ट्रेंड लाइन जो है ना वो अपने ड्रॉ कर लीजिए वन डे कैंडल स्टिक चार्ट पर, ताकि आप लाइव मार्केट में भी इसको ट्रैक कर सकें। जब ये ट्रेंड लाइन के नीचे ट्रेड करने लगा तब आप कहिएगा कि IRFC के अंदर बहुत दिक्कत हो चुकी है, तब आप कहिएगा। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया। एक बार बेचने से पहले या खरीदने से पहले अपने ब्रोकर एडवाइस से जरूर सलाह लीजिए या खुद की स्टडी करिएगा। खुद की स्टडी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे बेहतर कुछ नहीं। तो रेलवे स्टॉक में कोचेस और आपका यहाँ पर जो है अपग्रेडिंग वाले जो टेक्नोलॉजी अपग्रेड करें उन स्टॉक्स पर जरूर ध्यान दीजिएगा। तो आपका कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन के और वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।